नमस्ते, स्वागत है आपका Jhuma's Rasoi में। आज हम बनाएंगे dahi capsicum recipe जो कि बहुत ही आसानी से और फटाफट बन जाती है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। हमें चाहिए होंगे अच्छे से चॉप किए हुए 2 प्याज, थोड़े से गार्लिक और मिर्ची। उसके बाद हम ले लेंगे करीब 2 Capsicum जिसको हमने अच्छी तरीके से स्लाइस कर लिया है। अब एक छोटा सा बाउल में करीब हम 2 टेबलस्पून दही लेंगे। उसको अच्छी तरीके से फेंट लेने के बाद उसमें डालेंगे हम हल्दी। हल्दी को भी मिक्स करेंगे, मिक्स कर लेंगे। उसके बाद डालेंगे इसमें Kashmiri Lal mirch, फिर से मिक्स करना है। और लास्ट में डाल देंगे करीब वन एंड हाफ टी स्पून Dhaniya Powder, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी दही जो है ग्रेवी के लिए वो प्रिपेयर हो चुकी है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर, जिसके लिए हमें चाहिए होगा एक कढ़ाई। उसमें 2 टेबलस्पून Refined oil हम अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। उसमें डाल देंगे जीरा। जीरा को गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डाल देंगे Laung और dalchini. इसको हमें 1 मिनट के लिए गर्म करना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे गार्लिक और चॉप की हुई मिर्ची, जिसे आप पहले ही देख चुके हैं Ingredients में। इसे हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे हम कटे हुए अच्छी तरीके से स्लाइस किए हुए प्याज। प्याज को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि वो थोड़ा थोड़ा ट्रांसलूसेंट ना हो जाए। एक बार ट्रांसलूसेंट हो जाने के बाद इसके ऊपर हम Capsicum डाल देंगे और इसे फ्राई करना शुरू कर देंगे। अब इसे हमें करीब 1 से 2 मिनट के लिए चलाते रहना है फ्राई करते वक्त। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अपना बनाया हुआ दही का जो मिक्सचर था हम लोगों का, वो डाल देंगे। लेकिन इस वक्त हमें मीडियम फ्लेम से लो फ्लेम पे स्विच करना है। दही डालने के बाद इसमें हम करीब आधा कप पानी डालेंगे और फिर इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसके ढक के पकाएंगे करीब 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें डालेंगे हम नमक और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब लास्ट बार के लिए इसे हम ढकेंगे और कुक करेंगे 3 से 4 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे, जिसके बाद हमारा dahi capsicum recipe हो जाएगा रेडी। अब इसे हम सर्व करेंगे। आप इसे रोटी और चावल दोनों के साथ सर्व कर सकते हैं, दोनों के साथ ही बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। और कमेंट भी कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। अगर आप वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।